तो सर हमने लास्ट क्लास के अंदर एक बहुत ही आसान सा चैप्टर जिसका नाम था contract account, इसको स्टार्ट किया था। मैं एक बार फटाफट, बहुत फास्ट नहीं और बहुत स्लो भी नहीं, मैं पूरा चैप्टर एक बार रिकॉल कर देता हूँ कि सर contract account था क्या और क्या करने वाले थे हम बेसिकली। सर contract account मैंने बताया था, बेसिकली contract account जो होता है ना वो कॉन्ट्रैक्टर बनाता है। तो हमारे पास दो तरीके के पर्सन होते हैं, एक होता है हमारा कॉन्ट्रैक्टर और एक होता है जो कि contract देता है। सर कॉन्ट्रैक्टर कौन होता है? कॉन्ट्रैक्टर वो होता है, मैं ई आर लगा देता हूँ कॉन्ट्रैक्टर और डबल ई लगा देता हूँ। तो जो सर मकान मालिक होता है ना, ये अपने मकान को बनवाता है तो इसको कॉन्ट्रैक्टी बोल देते हैं। इसको क्या बोल देते हैं सर? कॉन्ट्रैक्टी। और जो दूसरा पर्सन है ये मकान को बनाता है, इसको बोलते हैं कॉन्ट्रैक्टर। साधारण से शब्दों में बोल सकते हैं हम ठेकेदार। और यहाँ पे हम बात करें ना तो मुद्दे की बात ये है सर कि जो ये ठेकेदार अपना घर बनाए, किसी का भी घर बनाएगा तो उसके लिए एक अपना प्रॉफिट एंड लॉस तैयार करेगा। उस प्रॉफिट एंड लॉस को प्रॉफिट एंड लॉस ना कह के हम क्या नाम देते हैं उसको? Contract account. तो इधर की साइड सारे के सारे खर्चे रहते हैं हमारे, जैसे कि मटेरियल हमारा खर्चा है, लेबर हमारा खर्चा है, अगर कोई आउटस्टैंडिंग लेबर भी हुआ तो वो भी हमारे लिए क्या माना जाएगा? खर्चा। जैसे पी एंड एल में करते थे ना वैसे ही करना है। ओवरहेड खर्चा है, जैसे office expense, salary, general outstanding. अब यहाँ पे <laughs> सर खर्चे में मशीनरी तो खर्चा नहीं है, डेफिनेटली हम मशीनरी का डेप्रीशिएशन भी दिखा सकते हैं यहाँ पे। बाकी दूसरा तरीका होता है यहाँ पे मशीनरी का ओपनिंग बैलेंस दिखा दे और इधर मशीनरी का क्लोजिंग बैलेंस दिखा दे। तो जब हम मशीनरी का ओपनिंग बैलेंस दिखा देंगे और क्लोजिंग दिखा देंगे तो ऑटोमेटिकली यहाँ सिर्फ डेप्रीशिएशन रिफ्लेक्ट होगा, जो कि लास्ट क्लास में हमने चर्चा भी की थी और काफ़ी सारे बच्चों ने उस क्लासेस को देखी होगी और काफ़ी सारे बच्चे जो नए हैं वो अच्छे तरीके से देख लेंगे और फर्स्ट क्लास से फिर टू बी कंटिन्यू अगली क्लास से वो कंटिन्यू कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चलिए सर, इसके बाद सर बाय साइड में क्या आएगा? इनकम। इनकम क्या था सर हमारा? Work in progress. Work in progress का मतलब क्या है? हमारा काम चल रहा है। कभी भी कॉन्ट्रैक्टर क्या करता है, एक काम को करने में काफी समय ले लेता है, तो काम कंप्लीट तो हुआ ही नहीं, इसलिए वर्क इन प्रोग्रेस। अब यहाँ पे दो शब्द आए थे, एक आया था वर्क सर्टिफाइड और एक वर्क नॉट सर्टिफाइड। तो सर वर्क सर्टिफाइड क्या होता है?
आर्किटेक्चर जो कि मकान का नक्शा तैयार करता है, जो कि मकान के बारे में बताता है आर्किटेक्चर वगैरह, वो अगर कोई आर्किटेक्चर है तो वो क्या करेगा सर, वो फटाक से वो आपके काम को सर्टिफाइड कर देगा कि भैया आपका इतना काम कंप्लीट हो गया है। अगर इतना काम कंप्लीट वो बोल देगा तो इसे बोलेंगे सर वर्क सर्टिफाइड बोलेंगे। और उसके बाद अगर जो काम आप उसके बाद करते हो अनसर्टिफाइड, हम आगे चलेंगे और इसको और भी चर्चा करके समझेंगे। अगर कोई स्टॉक रिटर्न करेंगे तो इस साइड आ जाएगा, क्लोजिंग के अंदर मटेरियल और मशीनरी इस साइड आ जाएगा, क्लोजिंग के अंदर मटीरियल और मशीनरी इस साइड आ जाएगा। मटेरियल जैसे हमने यहाँ पे ओपनिंग मटेरियल कुछ बच जाएगा ना, तो याद होगा पी एंड एल में क्लोजिंग इधर दिखाते थे ना, तो वैसे ही दिखा देंगे, है पी एंड एल ये। यहाँ से निकलता है सरप्लस। अब ना सबसे पैसा ज्यादा कमाने वाला व्यक्ति कौन है ना, वो है कॉन्ट्रैक्टर। और सबसे ज्यादा नुकसान भी झेलने वाला व्यक्ति कौन है, वो भी कॉन्ट्रैक्टर है। तो कॉन्ट्रैक्टर का कई बार क्या होता है, जितना काम करता है तो कुछ ना कुछ कमी छोड़ दे, मान लेते कहीं लीकेज छोड़ दिया, या कोई वॉल अच्छे से प्लस्तर नहीं किया, या कोई आ, मतलब कि टाइल वगैरह ठीक से नहीं लगाया, तो मालिक फटाफट बोलता है अब मैं तेरे पैसे काट लूँगा। तो कॉन्ट्रैक्टर अपने प्रॉफिट को जितना सरप्लस आ रहा है वो सारा प्रॉफिट ना मान के एक परपोसेट बेसिस पे अपने प्रॉफिट को प्रॉफिट मानेगा। तो जो ये सरप्लस आता है उसको हम प्रॉफिट नहीं मानते, उस प्रॉफिट के कुछ पार्ट को मानते हैं। तो इसमें से कितना पार्ट हमें प्रॉफिट मानना है, उस प्रॉफिट को मानने के लिए हमें कुछ रूल्स गिवन है, उस रूल के अकॉर्डिंग हम काम करेंगे। कहा गया कि अगर आपका contract 25% भी कंप्लीट नहीं हुआ, 25% मतलब आपने नींव भी नहीं डाली अभी मकान की, तो किस बात का आप अगर आज काम छोड़ दोगे ना तो आपको कोई पैसा नहीं देगा। तो उस केस में प्रॉफिट को जीरो मानना है। तो सर अगर हमारा यहाँ कुछ सरप्लस आ रहा है और 25% से लेस देन काम हुआ है तो प्रॉफिट में क्या डालेंगे, तो मैंने बोला प्रॉफिट में जीरो डालना है, लेकिन बाकी पैसा कहाँ डाल दोगे, रिजर्व, हम इसे प्रॉफिट नहीं मानेंगे। अगली बात करते हैं, contract अगर 25% से ज्यादा डन हो जाए लेकिन 50% से कम हो या 25% के बराबर हो, ऐसे सिचुएशन में एक फॉर्मूला लगाते हैं, कैश आपका क्या सरप्लस, ये वाला जो सरप्लस आया one by three into cash receive divided by work certified. इस फॉर्मूले को हम और भी डिटेल में आगे समझेंगे, लेकिन एक तीसरा रूल लग जाता है, अगर contract 50% या उससे ऊपर हो लेकिन 90% से कम हो तो सरप्लस का two by third cash receive divided by work certified. अगर contract 90 से ज्यादा हो गया तो आप मान के चलो 90 से ऊपर तो आपने काम ही खत्म कर दिया ऑलमोस्ट, तो उसके बाद छोड़ के कौन जाएगा, तो उस केस में होता है surplus into cash receive divided by contract price होगा, उस केस में contract price हो जाएगा। सर मेरी क्लास फर्स्ट है, कौन सा चैप्टर आपका, जिनका क्लास फर्स्ट है ना उनको अभी करना होगा पहले कॉस्ट शीट, उसके बाद हम करेंगे, ठीक है ना? उसके बाद फिर हम करने वाले हैं भाई साहब। तो अभी यहाँ तक किसी को एक मिनट रुकिए, आपको वॉइस आएगा, पहले देख लीजिए किसी को डाउट है, मैंने डाउट पूछा है। ठीक है, ठीक। सर इसकी पीडीएफ भी अपलोड कर देना प्लीज़। बिल्कुल बिल्कुल पीडीएफ भी कर देंगे। लास्ट वाला रूल प्लीज़ अगेन, लास्ट वाला रूल कहता है कि अगर आपका काम 90% से अगर ऊपर हो जाता है तो ऐसे सिचुएशन में सरप्लस इनटू में कैश रिसीव, और इस रूल को जब मैं अप्लाई करूँगा तब मजा आएगा ना आपको। तो, तो हम कुछ क्वेश्चंस ट्राई कर लेते हैं इससे रिलेटेड, है ना, कुछ क्वेश्चंस करते हैं। चलिए फटाफट से क्वेश्चन कर ही लें, क्वेश्चन कर ही लेते हैं, इसमें भी क्या बात है। आ जाइए क्वेश्चन पे, कहाँ गया क्वेश्चन, कहाँ गया क्वेश्चन भाई? contract account किसी को दिख रहा है? ये रहा।
ये सारे क्वेश्चंस जो है ना, मैं पहले क्लियर कर दूँ कि ये सारे क्वेश्चंस आपके महेश्वरी मित्तल बुक के हैं, तो कोई ये ना सोचे कि इसमें ये है वो है ऐसा है वैसा है, क्योंकि मैं इन्हीं क्वेश्चनों को कराऊँगा आपको, और प्लस आपके टेन इयर्स भी अपडेट हो रहे हैं, उसके भी क्वेश्चंस करेंगे। बहुत जल्दी अपडेट होके आ जाएगा आप लोगों के पास। जैसे ही आ जाएगा ना, जैसे ही मैं अपडेट कर दूँगा आपको बोलूँगा आप खरीद सकते हैं, तो आ जाएगा। मैं उसको थोड़ा सिस्टमेटिक कर रहा हूँ अभी, तो अभी शायद आपको क्वेश्चन ना दिख रहा हो, मैं थोड़ा सा लाइट को मैनेज कर देता हूँ। क्या क्वेश्चन आप सभी को दिख रहा है बोर्ड पे, बताइए फटाफट। आप रेगुलर कॉलेज से हो, विजुअल है, चलिए। चाहे बच्चा प्रोग्राम का हो, चाहे बच्चा ऑनर्स का हो, चाहे बच्चा किसी भी यूनिवर्सिटी का हो, आपने तो बस कॉन्सेप्ट को कैच करना है। तो एक मैं फटाफट आपके लिए बना लेता हूँ contract account. सर बना लेते हैं एक contract account, इसको नीचे कर लेते हैं ना। चलिए सर, एक contract account, ये बना contract, और contract account इधर पर्टिकुलर अमाउंट, पर्टिकुलर अमाउंट। चलिए सर इसको ले आते हैं हम टॉप लेयर पे। क्लियर, अब दिख रहा होगा आपको।
करना स्टार्ट करते हैं सवाल। कहता है Utkal construction limited took a contract in 2012। एक कोई कंपनी है जिसने एक contract लिया 2012 में फॉर रोड कंस्ट्रक्शन, अपने रोड को बनाने के लिए। The contract was rupees one lakh, और contract जो है सॉरी दस लाख का, यानी sir contract price, contract price दस लाख। तो ठेकेदार ना मकान बनाने का नहीं हो सकता, कुछ भी बना देगा ठेकेदार। रोड बना सकता है, ब्रिज बना सकता है और घर भी बना सकता है, कुछ भी बना सकता है, ठीक है ना। एंड एस्टिमेटेड कॉस्ट कंप्लीशन 920, और इसने कहा, इसने कहा कि भैया, इसने कहा कि कंप्लीट हो जाएगा हमारा, कंप्लीट हो जाएगा 920 में। मतलब अंदाजा लगा रहा है कॉन्ट्रैक्टर, अंदाजा लगा रहा है। क्या अंदाजा लगा रहा है? अंदाजा लगा रहा है कि भैया 10 का लेते हैं ठेकेदारी, 9:20 में कंप्लीट होगा और हमारा क्या फायदा हो जाएगा, अस्सी हजार। एक ये एस्टिमेशन है, ठीक है ना। इस सवाल को मैं सिर्फ एक मेथड से अभी करने वाला हूं, इसके बाद फिर बाकी मेथड से करेंगे, ठीक है। इसके बाद कहता है at the end 2012 the company had receive 360, और कंपनी ने रिसीव कर लिए, रिसीव कर लिए। सर कंपनी यानी कौन? उत्कल कंस्ट्रक्शन रिसीव कर रहा है, कैश रिसीव। कहते हैं तीन लाख साठ हजार रुपए इसने रिसीव कर लिए, रिप्रेजेंटिंग 90% ऑफ वर्क सर्टिफाइड। कहने का मतलब है सर जो इसने रिसीव करा है ना वो वर्क सर्टिफाइड का, वर्क सर्टिफाइड जितना भी था उसका 90% हिस्सा इसने रिसीव कर लिया। अभी इस पे चर्चा करेंगे हम, इस पे चर्चा करेंगे। Work at yet not certified, इसका मतलब वर्क नॉट सर्टिफाइड है। तो हम इधर क्या लिखेंगे सर? इधर लिखेंगे W I P, work in, और एक होता है वर्क सर्टिफाइड और एक वर्क नॉट सर्टिफाइड। तो नॉट सर्टिफाइड तो मिल गया, मैं उसको लिख लेता हूं दस हजार, ठीक है। कहता है expenditure incurred contract was as follow, material में खर्चा हो गया पचास हजार। सर खर्चा है ये यहां आ जाएगा, मटेरियल में खर्चा पचास हजार रुपए, मटेरियल में खर्चा पचास हजार। लेबर में खर्चा तीन लाख, लेबर, लेबर बोले तो वेजेस कितने का, तीन लाख। प्लांट में खर्चा बीस हजार, टू प्लांट, टू प्लांट कितने का खर्चा सर, बीस हजार। मटेरियल कॉस्टिंग पांच हजार डैमेज, कहता है मटेरियल डैमेज हो गया, डिस्पोज एक हजार का। भैया मटेरियल डैमेज हुआ है, तुम डिस्पोज कितने का करते हो मैटर नहीं करता। तो यहां पे बाय साइड में लिखेंगे डैमेज, डैमेज, क्योंकि स्टॉक हमारा खत्म होगा तो इधर आ जाएगा। कितने का डैमेज हुआ सर? कितने का? पाँच हज़ार। तो एक बात हमेशा याद रखिएगा, आप जब स्टॉक खरीद रहे हैं तो आप खर्चे में बुक कर रहे हैं, उसमें से कुछ स्टॉक आपने किसी को दे दिया या स्टॉक डैमेज हो जाए वो, या स्टॉक बिक जाए, कुछ भी हो, तो वो कहाँ जाएगा? बाय साइड में, क्योंकि इसमें एक्चुअल हम स्टॉक दिखाएंगे जितना यूज हो रहा है। आगे कहता है प्लांट, कहता है consider having the depreciate by 25%। कहा गया सर प्लांट जो भी होगा उस पर 20% का 25% का क्या लगेगा? डेप्रिसिएशन। प्रिपेयर contract account 2012 के लिए, books of Utkal construction limited, also so all possible figure can be reasonably credit by the profit and loss. तो मैं इस वाले सेंटेंस को पूरा नहीं कर सकता अभी, इसको मैं अभी नहीं सिखा सकता। हाँ अगली क्लास में जरूर मैं इस क्वेश्चन को दोबारा करके सिखाऊंगा। तो अभी जो हमने सीखा है ना बेसिक बेसिक सा फंडा, वो समझेंगे, कुछ एक पॉइंट और भी कवर कर लेंगे हम इस सवाल में। ठीक है, क्लियर है आपको? तो ये क्वेश्चन आपके सामने मैं क्लियर कर देता हूँ और इस क्वेश्चन को मैं थोड़ा छोटा कर देता हूँ क्योंकि हमने तो क्वेश्चन पढ़ ही लिया है, इसको इधर ले जाते हैं। ठीक है, अब एक सवाल पूछता हूं मैं, मान लो, मान लो मेरा वर्क सर्टिफाइड होगा, वर्क सर्टिफाइड होगा एक लाख और मैंने बोला मैंने कैश रिसीव किया नब्बे हजार, मैंने बोला कैश रिसीव किया सपोज नाइन्टी परसेंट, ठीक है ना। मैंने बोला जी मेरा वर्क सर्टिफाइड है एक लाख और जो मैंने कैश रिसीव किया वो वर्क सर्टिफाइड का कितने परसेंट किया? नब्बे परसेंट। तो आप मुझे जवाब दीजिएगा कि मेरा वर्क सर्टिफाइड कितने रुपए का हुआ। कौन बच्चा बताएगा कितने रुपए का हुआ? वर्क सर्टिफाइड कितने रुपए का हुआ? मुस्कान कह रही है सर रिसिप्ट में क्यों? रिसिप्ट नहीं लिखा है मुस्कान, मैंने इसको कम किया है मैंने स्टॉक को। कौन बताएगा यहाँ पे मेरा वर्क कितने का? मैंने कहा कि सर वर्क सर्टिफाइड एक लाख हुआ और जितना वर्क सर्टिफाइड होता है हमेशा मुझे मेरा मालिक, मेरा जो कॉन्ट्रैक्टी है वो नब्बे परसेंट दे देता है। तो बताइए कैश रिसीव कितना होगा? कैश रिसीव कितना होगा? तो सही जवाब होगा सर कैश रिसीव होगा। सर बहुत आसान सवाल है ये तो, कितना? नब्बे हजार। कैश रिसीव नब्बे हजार। पहले आप सब इससे एग्री हैं? समझ में आया? आप सब एग्री हैं? सभी ने बहुत आराम से नब्बे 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 हजार दिया। एक बच्चे ने जवाब दस हजार भी दे दिया था, सभी ने नब्बे हजार दे दिया। क्या आप सभी एग्री हैं? चलिए मैं एक सवाल पूछता हूं अब, अब एक सवाल पूछता हूं, ये सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है मेरे लिए और इसीलिए मैंने ये कहानी लिखा है। सर मैंने बोला कि हमारा कैश रिसीव जो है, कैश रिसीव है वो नब्बे हजार, जो कि 90 परसेंट है हमारा वर्क सर्टिफाइड का। क्या मैं कह सकता हूँ कि कैश रिसीव मेरा नाइन्टी, नब्बे हजार है, जो कि किस नब्बे हजार है वो 90 परसेंट किसका है? वर्क सर्टिफाइड। वर्ड को समझिएगा मेरे, समझ रहे हो मैं क्या कह रहा हूँ? मैंने कहा कि मेरा कैश रिसीव नब्बे हजार है जो कि 90 परसेंट किसका है? वर्क सर्टिफाइड का। तो मुझे बताओ वर्क सर्टिफाइड कितना था? वर्क सर्टिफाइड कितना था मेरा? बताओ वर्क सर्टिफाइड कितना था? अभी अभी मैंने बताया था वर्क सर्टिफाइड कितना है। नॉन सर्टिफाइड की अभी बात नहीं करेंगे, अभी बताइए वर्क सर्टिफाइड कितना था। तो जवाब है सर वर्क सर्टिफाइड तो एक लाख था, तो आपने इसी सवाल से तो ये निकाला था, बिल्कुल। अब मैं बताता हूं कि एक लाख आपने कैसे बनाया। एक लाख आपने बनाया नब्बे हजार सर, और क्योंकि ये नब्बे परसेंट है तो डिवाइडेड बाय नब्बे किया और इनटू में क्या किया आपने, सौ किया, तो आपका आ गया सर ये एक लाख। इसका मतलब सर आप वर्क सर्टिफाइड यहां भी निकाल सकते हो क्या? बोला इसने कि तीन लाख साठ हजार है, जो कि नब्बे परसेंट किसका है? ये नब्बे परसेंट वर्क सर्टिफाइड का है। तो कौन बच्चा मुझे बताएगा कि वर्क सर्टिफाइड कितने का है? कौन बच्चा बताएगा कि वर्क सर्टिफाइड कितने का है? वर्क सर्टिफाइड कितने का है? Work certified, work certified, certified कितने का है बताएं मुझे। वर्क सर्टिफाइड सभी बच्चों ने जवाब दे दिया सर चार लाख का, बिल्कुल सही जवाब चार लाख का। इसका मतलब सर ऐसे सवाल जब देंगे वो और आपको कैश रिसीव दे दें और आपको एक परसेंटेज दे दे तो आप वर्क सर्टिफाइड भी निकाल सकते हो। समझ में आ रहा है यहां तक? तो इसका मतलब वर्क सर्टिफाइड के जगह पे हम लिख लेंगे अब चार लाख रुपए, और ये टोटल बन गया हमारा चार लाख दस हजार। किसी को कोई दिक्कत, किसी को कोई परेशानी यहां तक? सभी ने दे दिया चार लाख, चार लाख, चार लाख। खुशबू आपने पता नहीं बत्तीस हजार चार सौ कैसे जवाब दे दिया, चार लाख होगा इसका सही जवाब। और कैसे हुआ चार लाख, ये मैं ब्रैकेट में लिख देता हूं दूसरे मार्कर से। ये हुआ three sixty, three sixty divided by ninety, क्योंकि नब्बे परसेंट था, इंटू में हंड्रेड, ऐसे हुआ ये हमारा चार लाख। ठीक है, चलिए सर चार लाख आ गया। अब एक सवाल में क्या कहता था, डेप्रीशिएशन हमारा पच्चीस परसेंट है, तो सर प्लांट बीस है, यहां बाय साइड में लिखेंगे बाय क्लोजिंग, बाय क्लोजिंग सबसे पहले प्लांट लिखेंगे, बाय क्लोजिंग प्लांट। तो सर प्लांट हमारा जो था वो तो बीस का था, मैंने कहा इस पे डेप भी लगा, तो डेप पच्चीस परसेंट का मतलब पांच हजार लगा, तो बचा कितना सर, प्लांट बचा पंद्रह का। क्या हमारा स्टॉक भी क्लोजिंग था, एक बार ढूंढ लेते हैं सवाल में, होना चाहिए वैसे। ये कहता है मटेरियल डैमेज हुआ, डिस्पोज ऑफ हुआ, यानी हमारा क्लोजिंग स्टॉक है ही नहीं। तो बस सवाल खत्म सवाल खत्म। अब क्या निकालोगे? सरप्लस। अब कहता है सर इसको हज़ार रुपए का बेच दिया, भैया तुम दस हज़ार का बेचो ना, कोई लेना देना नहीं है हमें। हमें तो मतलब है कि भैया हमारे पास से स्टॉक जो है वो पाँच हज़ार रुपए का निकल गया, तुम कितने का बेचते हो कोई लेना ही देना नहीं है। एबनॉर्मल लॉस दिखाते, नॉर्मल होता तो वो भी नहीं दिखाते। तो देखिए हमारा फायदा नुकसान की बात करें, चार लाख दस हजार, पाँच हजार, पंद्रह हजार, चार लाख तीस हजार, चार लाख तीस हजार, चार लाख तीस हजार, और यहां लिखेंगे to surplus, to surplus minus पचास हजार माइनस तीन लाख माइनस बीस हजार, साठ हजार रुपए का सरप्लस आ गया। कितने का सरप्लस आया? साठ हजार रुपए का सरप्लस आ गया। सर डब्ल्यू नॉट सर्टिफाइड कैसे निकालना? ये सर सवाल में गिवन था, क्या कह रखा था कि वर्क नॉट सर्टिफाइड, यहां देखिए कह रखा था, शायद थोड़ा छोटा हो, आप किताब में भी ढूंढ सकते हैं। मिल गया किताब में क्या क्वेश्चन? तो सरप्लस कितना आ गया हमारा? साठ हजार रुपए का सरप्लस। अभी देखते हैं सरप्लस कितना आया अभी, साठ हजार रुपए का। किसी को दिक्कत? सर डैमेज इनकम में क्यों आया है? डैमेज देखो, हालांकि इनकम नहीं है, ऐसे देखो मैंने ये कहा कि मेरा इस मटेरियल इतने का लगा पचास का, लेकिन एक्चुअल मेरा मटेरियल इस contract में पचास का नहीं लगा, क्योंकि पांच का तो डैमेज ही हो गया, तो मेरा इसमें कितना लगा, पैंतालीस हजार का मटेरियल लगा। तो इस साइड लिखने से एक्चुअल मटेरियल कितना लगा है ये रिफ्लेक्ट हो जाता है। ठीक है, यहां तक। अब सर हमारा फॉर्मूला लगाने का नंबर आ गया, इन चार में से कोई एक लग जाएगा, इन चार फॉर्मूले से कोई एक लग जाएगा। उसके लिए सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि contract कितना डन है। और सर contract डन का मैंने फॉर्मूला बताया था, work certified divided by contract price into में हंड्रेड। चलिए यही अप्लाई करते हैं। क्या फॉर्मूला बनता है? फॉर्मूला क्या बनता है? फॉर्मूला बनता है हमारा वर्क सर्टिफाइड जो कि है चार lakh divided by contract price जो कि है दस लाख गुणा में हंड्रेड, कितने बने? चालीस परसेंट। अब देख लिया आपने कि चालीस परसेंट काम खत्म हुआ, तो अब फॉर्मूला देखते हैं, कौन बताएगा चालीस परसेंट के काम में पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, चालीस परसेंट में कौन सा लगेगा? सेम डाउट सर एक हजार क्यों नहीं लिया?
अब देखो आपने मटेरियल को बेचा, कितने रुपए में बेचा मतलब नहीं, आपने पाँच हज़ार का डायरेक्ट लॉस दिखा दिया, जब हम उसे एबनॉर्मल लॉस पूरा ही बुक कर सकते हैं, या आपका ऐसे मन नहीं मान रहा ना तो आप ऐसे लिख सकते हैं एबनॉर्मल लॉस चार हज़ार और रिसीव एक हज़ार, ऐसे भी लिखा जा सकता है, ठीक है ना। दूसरा, सभी बच्चों ने दे दिया जवाब, सर दूसरा लगाओ, इसमें तो दूसरा ही लगाना है आपने, और कोई लगा ही नहीं सकते, तो बिल्कुल सही जवाब आपका दूसरा लगाना है। तो यहाँ आपके सामने दूसरा लगा देते हैं, इसको थोड़ा सा साइज कम कर देते हैं ताकि मैं फॉर्मूला लगा पाऊँ आपके लिए। दूसरा लगाते हैं, चलिए सर सेकंड, सेकंड लगाते हैं सर। सर सेकंड कैसे लगाओगे सर सेकंड, ये तो बताओ, लगाने तो जा रहे हो, लगाना भी तो आना चाहिए। बिल्कुल आसान है, देखिए कहा गया दूसरे फॉर्मूले में क्या कहा गया मैं भी देख लूं, एक बटा तीन सरप्लस का, ओके सर एक बटा तीन सरप्लस का, सरप्लस कितना है साठ हजार इनटू में सर और क्या कहा गया, cash receive divided by work certified. Cash receive कितना है सर चार lakh, divided by work certified कितना है तीन लाख साठ हजार, तो ये क्या आ जाएगा सीपीएल आ जाएगा। यानी सर इस सरप्लस को पहले बाय साइड में उतार लेंगे, सरप्लस इसको बाय साइड में लिख लेंगे कितना साठ हजार, और टू लिखेंगे यहाँ पे costing profit and loss CPL, तो जो आंसर आएगा वो जाएगा सीपीएल में। कितना आ रहा है, कितना आंसर आ रहा है सर ये, हाँ अठारह हजार आया, और अठारह हजार हमने डाल दिया सीपीएल, अठारह डाल दिया मैंने, क्या चार लाख नहीं आएगा? ओके मैंने उल्टा कर दिया, बच्चे कह रहे हैं सर ये उल्टा कर दिया आपने, ठीक है, अरे उल्टा कर दिया, सीधा कर देते हैं। वर्क सर्टिफाइड नहीं, पहले कैश रिसीव आएगा ना तीन साठ और डिवाइडेड बाय चार लाख, तो कितने आए अठारह लाख, अठारह। अब इसमें से जो भी बच गया उसे डब्ल्यू I P में भेज देंगे। कितने बचे साठ हजार, और इधर भी कितने बचे साठ हजार, और टू डब्ल्यू I P, और डब्ल्यू I P के आगे रिजर्व भी लिखना है, मतलब ये प्रॉफिट हम मान नहीं रहे हैं, ये प्रॉफिट मान के चल रहे हैं कि नहीं मिल सकता। तो कितने सर बयालीस, तो बयालीस हजार का हमने बना लिया सर रिजर्व। ये सवाल हमारा होता है खत्म, लेकिन कुछ बच्चे देखेंगे सर बड़े सारे कैलकुलेशन होंगे नीचे, हमने इसका एक एस्पेक्ट कवर किया है, ऑल पॉसिबल प्रॉफिट का पार्ट नहीं किया है, सिर्फ एक जो हमने सीखा है बेसिकली। बताइए किसी को डाउट, बताइए किसी को।